हाय गाइस, आज के इस खास वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो tiki एप्लीकेशन इस वक्त काफ़ी लोगों के बीच में पॉपुलर हो रहा है वो किस कंट्री का एप्लीकेशन है। अगर आप tiki एप्लीकेशन के बारे में थोड़ा सा गौर से देखें तो tiki एप्लीकेशन की हूबहू जो कॉपी है बिल्कुल स्नैक की तरह लगता है। ये एप्लीकेशन स्नैक की तरह है। तो क्या ये एप्लीकेशन भी चाइना बेस्ड एप्लीकेशन है? क्या आपकी मेहनत जो आपने जिस तरीके से आपने अदर प्लेटफॉर्म से मेहनत करी थी, जिस तरीके से आपने स्नैक पे मेहनत करी थी, टिकटॉक पे मेहनत करी थी, क्या आपकी मेहनत भी tiki एप्लीकेशन के ऊपर साफ होने वाली है? इस वीडियो में मैं आपको विस्तार से जानकारी दूंगा, विद प्रूफ आपको दिखाऊंगा, क्योंकि जब मैंने चेक किया इसको गूगल के ऊपर तो मैं भी चौंक गया एक बार की कि ये एप्लीकेशन है किस कंट्री का। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले चेक करते हैं गूगल प्ले स्टोर के ऊपर, शायद हमको गूगल प्ले स्टोर के ऊपर कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाए इस एप्लीकेशन के बारे में। तो हम जाते हैं गूगल के ऊपर, वहां पे टाइप करते हैं tiki और सामने खोल के देखते हैं कि एप्लीकेशन एक्चुअली में है कहाँ का, शायद हमको वहां से कोई इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो अगर हम देखते हैं इस एप्लीकेशन के बारे में तो ये एप्लीकेशन लॉन्च हुआ था फरवरी 2021 में, और फरवरी 2021 के साथ में इसके 10 मिलियन प्लस डाउनलोड हो चुके हैं। 10 मिलियन का मतलब हो गया लगभग 1 करोड़ लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया, क्योंकि 1 मिलियन में होते हैं 10 लाख, यानी कि 1 करोड़ लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है। अब यहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही सिवाय इसके कि ये जो एप्लीकेशन है वो डॉल टेक्नोलॉजीज पीटी लिमिटेड ने बनाया है। तो क्या भैया ये चाइनीज है क्या? कहाँ का है डॉल टेक्नोलॉजीज पीटी लिमिटेड? इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन प्ले स्टोर पर तो अवेलेबल नहीं है। मैंने देख लिया प्ले स्टोर पे, पूरा छान लिया, आप भी छान सकते हो, नहीं अवेलेबल है। अब हम एक काम करते हैं, अब हम जाते हैं वापस से गूगल प्ले स्टोर की तरफ, सॉरी गूगल प्ले स्टोर में नहीं, हम गूगल में चेक करते हैं कि शायद हमको वहां से इंफॉर्मेशन मिल जाए कि एप्लीकेशन है कहाँ। तो दिखाता हूं कि एप्लीकेशन है कहाँ का, ये चाइना का है कि कहाँ का है एप्लीकेशन। तो हम लोग टाइप करते हैं यहाँ पे tiki application which country app, ठीक है, tiki app which country. तो आपके सामने क्या आ रहा है? वियतनाम। तो क्या ये वियतनाम का ऐप है? नहीं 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 नहीं, अभी रुक जाओ रुक जाओ, अभी जाने का नहीं। एक्चुअली में अगर आप इसके बारे में थोड़ा सा स्टडी करोगे, यहाँ पे जो लिखा हुआ है, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि tiki एप्लीकेशन, यहाँ पे लिखा हुआ 2010। प्ले स्टोर में हमने जब चेक किया तो लॉन्च हुआ था कब? फरवरी 2021 में। एक्चुअली में वियतनाम की जिस एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं, tiki application e commerce application भी है, और ये उस एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं, यानी कि ये एप्लीकेशन ना तो अभी तक हमको पता नहीं लगा कि चाइना का है कि नहीं है, ठीक है, ये एप्लीकेशन वियतनाम का भी नहीं है क्रॉस, ठीक है। अब हम वापस से चेक करते हैं, एक लेवल और, और जाते हैं डाउन। अब ये अब जैसा कि आपने प्ले स्टोर पे देखा था कि इस एप्लीकेशन को किसने बनाया है, डॉल टेक्नोलॉजीज पीटी लिमिटेड। तो अब हम चेक करते हैं कि डॉल टेक्नोलॉजीज पीटी लिमिटेड कहाँ की कंपनी, शायद हमको वहां से आइडिया लग पाए, क्योंकि ये एप्लीकेशन वियतनाम का नहीं है।
तो गूगल प्ले स्टोर पे हम जाते हैं और वहां पे टाइप करते हैं डॉल टेक्नोलॉजीज पीटी लिमिटेड। आपके स्क्रीन के सामने इस वक्त जो आ रहा है डॉल टेक्नोलॉजीज पीटी लिमिटेड, साफ साफ लिखा हुआ है ये कंपनी सिंगापुर बेस्ड कंपनी है, यानी कि बिल्कुल आप सही जगह पे हैं और जो एप्लीकेशन आप यूज कर रहे हैं वो चाइना बेस्ड एप्लीकेशन नहीं है, ना वो इंडियन एप्लीकेशन है, ना चाइनीज एप्लीकेशन है, ना ही वियतनाम बेस्ड एप्लीकेशन है, वो एप्लीकेशन सिंगापुर बेस्ड है। आप आराम से वीडियोस बनाइए और आपके जहन में कोई भी क्वेश्चंस हो इस एप्लीकेशन को लेके तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं पूरा अंदर तक घुस के आपको इसके बारे में बताऊंगा। शुक्रिया, अपना ख्याल रखें।